Lockdown की वजह से कई जूनियर आर्टिस्ट ऐसे हैं जिनको काम नहीं मिल रहा, बेरोजगार हैं, काफ़ी समय से उधारी पर जिंदगी गुजार रही हैं। दावे किए जाते हैं मदद के, लेकिन मदद नहीं मिल रही। ऐसी ही एक जूनियर आर्टिस्ट हैं भावना। 200 से ज़्यादा फिल्मों में वो काम कर चुकी हैं और उनकी फिल्मों की लिस्ट अगर आप सुनेंगे तो अग्निपथ, गजनी, स्लम डॉग, केदारनाथ, तीस मार खान, इन सभी फिल्मों में उन्होंने जूनियर आर्टिस्ट का काम किया है। सिंगल मदर हैं और इस समय काम नहीं है। उनका ये कहना है कि स्थिति पिछले साल से ही ऐसी है। तकलीफ़ों की अगर बात करेंगे तो मैं अभी रो पड़ूंगी। पति नहीं रहे और पति की डेथ एक अरसे पहले हो गई। माँ के साथ रहती हूँ। मेरे घर की आमदनी शूट पर निर्भर थी। मैंने पिछले तीन महीनों से घर का रेंट भी नहीं दिया, बिजली का बिल नहीं भर पा रही, राशन भी उधार पर लेकर आई हूँ। मैंने Watchman की नौकरी के लिए जगह जगह अप्लाई किया है, लेकिन कहीं भी बात नहीं बन रही। यूनियन वालों ने कहा था कि आपके खाते में पैसे आ जाएंगे, आपके घर में हम राशन भर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी अभी तक नहीं हुआ है। मुझे तो समझ ही नहीं आ रहा कि बच्चों की पढ़ाई के बारे में सोचूं या फिर परिवार को संभालने के बारे में या उनके पेट भरने के बारे में सोचूं। वहीं एक और जूनियर आर्टिस्ट हैं अमजद, जो 45 साल के हैं। उन्होंने भी कई फिल्मों में काम किया है। उन्होंने कहा, मैं पिछले दो साल से ईद में अपने बच्चों के लिए कुछ नहीं कर पाया। ये तो मेरे एक दोस्त का मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उसने मुझे इस बार अपने फ्रूट के ठेले पर रखा, जहां मैं लोगों को बुला बुला के लाता हूं कि आप लोग फ्रूट खाइए। पचास की बजाय अब सेट पर पाँच लोगों से काम चलाया जा रहा है। गाइडलाइंस आई हैं कि आप पचास का क्रू नहीं रख सकते, पाँच का रखेंगे, बाकी उन पैंतालीस लोगों के पेट का क्या होगा। तो ऐसे तो हम सबका तो काम ही छिन गया। फेडरेशन भी कोशिश कर रही है, लेकिन अभी तक कुछ मिला नहीं है। मेरे तीन बच्चे, बीवी, अम्मी अब्बू हैं। आप ही बताइए मैं कैसे गुजर बसर करूं। तो ऐसे जूनियर आर्टिस्ट हैं जिन्होंने अपने दर्द को बयां किया है। जाहिर सी बात है कि इनके पास खाने को कुछ नहीं, बतौर जूनियर आर्टिस्ट काम करते हैं। अमजद कहते हैं कि मेरे पास तो पिछले दो साल से लगभग काम नहीं है, ऐसे में मैं घर का गुजारा कैसे करूं। और वहीं आप सितारों की तस्वीरें भी देखते होंगे जो फॉरेन जाते हैं और अपनी तस्वीरों को पोस्ट करते हैं। वहीं कुछ आर्टिस्ट ऐसे भी हैं जिनको अभी खाने के लिए भी कुछ नहीं मिल रहा है।